आपको अगर खालिस्तान चाहिए ना, बिल्कुल देंगे। मैं शुरुआत से कहता आ रहा हूँ।
खालिस्तान की मांग होती है, खालिस्तान के नारे लगाए जाते
अरे मैं वही तो कह रहा हूँ, खालिस्तान चाहिए, भरपूर देंगे, लठ पे लिख के देंगे, बता देना कहाँ कहाँ चाहिए। आपको याद है लाल बहादुर शास्त्री का नारा, जय जवान जय किसान। और अगर किसान खड़े होकर के जवानों के ऊपर पत्थर चलाए तो वो कैसा किसान? बताइए। किसान आंदोलन की भूमिका क्या होनी चाहिए कि भाई साहब एमएसपी की मांग कर रहे हैं, वहां पे खड़े होकर के किसानों के हक की मांग कर रहे हैं, चलिए आप पेंशन मांग रहे हैं वो भी एक बार को राजी कर लिया, या फिर वहां पे खड़े होकर के मांग ये होनी चाहिए कि आज से तीन साल बाद Modi को मार देंगे। बस केवल प-, पंजाब और हरियाणा के, का किसान है। भाई साहब अगर ऐसा किसान किसान होता है जो हमारे प्रधानमंत्री को मारने का प्रयास करे तो ऐसे किसानों को हम उपद्रवी कहना ज्यादा जरूरी। और ये कौन से किसान है जो केवल पंजाब और हरियाणा के है भाई साहब? बिहार का किसान किसान नहीं, छत्तीसगढ़ का किसान किसान नहीं, मध्य प्रदेश का किसान किसान नहीं, uttar pradesh का किसान किसान नहीं, राजस्थान का किसान किसान नहीं, और अन्य किसी राज्य का किसान किसान नहीं। वहां पे खड़े होकर के यह मांग होनी चाहिए कि भाई साहब किसान आंदोलन, अ, में हमें जो है, हम india के साथ एडजस्ट नहीं कर पा रहे, हमें पाकिस्तान के साथ मिला दो। वहां पे खड़े होकर के मांग खालिस्तान की होनी चाहिए। वहां पे खड़े होकर के मांग ये होनी चाहिए कि सीएए सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट में जितने भी लोगों को अरेस्ट किया गया था जो उसके खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहे थे उनको वापस छुड़ा दो, जिसमें एक नाम शर्जिल इमाम का है। शर्जिल इमाम कौन? जिसने इस देश से चिकन नेक को काटने की बात की थी, ठीक है, मतलब इस देश के टुकड़े टुकड़े करने की बात की थी। आज आप कह रहे हैं उसे हम छोड़ दे। किसान आंदोलन और सीएए के ग-, अ, गिरफ्तारी किए हुए लोगों का आपस में क्या इंटरलिंक है? शर्जिल इमाम छूटने से क्या आपके, आपकी खेती बढ़ जाएगी है? या narendra modi बढ़ने, मरने से आपकी खेती बढ़ जाएगी? आप, आप अपनी मांग पे ही अडिग नहीं है सर। और उसके बाद ये लोग, अ, एक अलग रोना रो रहे हैं, कह रहे हैं कि हमें दिल्ली नहीं आने दे रहे। भाई साहब कैसे आने दे? या तो हमें कोई दस रुपए के स्टैम्प पेपर पे लिख के ये दे दे कि अगर ये लोग दिल्ली आ रहे हैं तो लाल किले के ऊपर जाकर के ये खालसा का झंडा नहीं फहराएंगे, ठीक है, जो पहले देखा गया, या फिर आईटीओ के ऊपर जाकर के ये ट्रैक्टर से किसी किसान, अ, किसी पुलिस वाले को कुचल के नहीं मारेंगे। तीस तीस फुटी लाल किले की ऊंची दीवारों से ये लोग पुलिस वालों को धक्का दे दे के उनको अपाहिज नहीं करेंगे, या फिर जो बीते, अ, पर, प-, तीन चार दिन पहले तीन पुलिस वालों की हत्या हुई है, वैसा कुछ दिल्ली में नहीं होगा। इस चीज की जिम्मेदारी अगर कोई लेता है तो किसानों का स्वागत है। और सुनिए, ये लोग खड़े होकर के कह रहे हैं कि भाई साहब किसान आंदोलन का प्रोटेस्ट हमें दिल्ली में करना है। सर स्वागत है ना, करिए ना, लेटर लिखिए, जंतर मंतर पे प्रोटेस्ट की जगह खाली है, वहां के करिए, गांधी मैदान में जाकर के करिए। और ये कौन से किसान है जो केवल पंजाब और हरियाणा के है भाई साहब? बिहार का किसान किसान नहीं, छत्तीसगढ़ का किसान किसान नहीं, मध्य प्रदेश का किसान किसान नहीं, uttar pradesh का किसान किसान नहीं, राजस्थान का किसान किसान नहीं, और अन्य किसी राज्य का किसान किसान नहीं, बंगाल का किसान किसान नहीं, असम का किसान किसान नहीं, नॉर्थ ईस्ट का किसान किसान नहीं, साउथ का किसान किसान नहीं, महाराष्ट्र का, गुजरात का, अन्य राज्यों का किसान किसान ही नहीं है, बस केवल प-, पंजाब और हरियाणा के, का किसान है। भाई साहब अगर ऐसा किसान किसान होता है जो हमारे प्रधानमंत्री को मारने का प्रयास करे तो ऐसे किसानों को हम उपद्रवी कहना ज्यादा जरूरी
हैं। बच्चे थे उनके मुंह से निकल गई, प्रधानमंत्री को जो बोला था अभी सरदार जी से पूछा कहते बच्चे उनके मुंह से निकल गई।
भाई साहब देखिए, बच्चे हैं, उनके मुंह से निकल गई, दुनिया जुबी डूकी है, सुबह आएगा कोई लॉलीपॉप दे जाएगा, दोपहर को खाना मिल रहा है, रात को खाना मिल रहा है, वाह भाई मजे ही मजे।
वो मीम की दुनिया नहीं चल रही है यहाँ।
शिकैत भी कहते हैं एक इशारे पे हम भी चल देंगे।
देखिए, सबसे पहले आपने राकेश टिकैत का नाम लिया है तो मैं आप लोगों को राकेश टिकैत के बारे में एक खास बात बताना चाहता हूँ। उस व्यक्ति के ऊपर पता है हत्या का केस चल रहा है, मर्डर केस चल रहा है उस व्यक्ति के ऊपर। उसने मारा पता है किसको है? अपने जैसे ही एक और किसान आंदो, आ, किसान आंदोलन में खड़े हुए ऑर्गेनाइजेशन के अध्यक्ष को। यानी कि एक किसान नेता होकर के अगर आप एक किसान नेता की हत्या कर रहे हैं तो ये कैसा किसान नेता है भाई, हैं?
तो वो लोग कौन है जो उनके पीछे चलते हैं?
देखिए, वो लोग वो हैं जो उनके पीछे चलते हैं, जो इस देश को बर्बादी की राह पे देखना चाहते हैं। मैं मना नहीं कर रहा हूं कि वहां पे किसान, देखिए मैं वही तो कह रहा हूं, मैं वहां पे किसान भी बैठे हैं, लेकिन अगर आप लोग कहते हैं कि अगर सौ की भीड़ में पांच लोग गलत घुस जाते हैं तो पचानवे लोग क्या खड़े होकर के वहां चूड़ियां पहन के देख रहे होते हैं?
सारे सारे।
आपके कैमरे, आप जैसे यहाँ कैमरा लगा हुआ है, मैंने बोल दिया कि मुझे खालिस्तान चाहिए और ये लोग किसान आंदोलन के प्रोटेस्टर्स हैं, तो ये क्या बीच कैमरे में आके मुझे रोक नहीं सकते हैं कि मैं इनका सपोर्ट नहीं करता हूं? वो लोग पीछे खड़े होकर के यूं शक्ल ताक रहे होते हैं उस आदमी की, तो हम कैसे ना बोले कि भाई साहब आप लोग साथ नहीं मिले हो। चोर चोर मौसेरा भाई होता है ना, वही वाला हिसाब है। राकेश टिकैत खड़ा होकर के कहता है कि हमारे पास एक हजार ट्रैक्टर हैं, चाहेंगे दिल्ली की ओर मुंह मोड़ देंगे। अबे भाई अगर तुझे इतना ही शौक है तो एक काम कर, पाकिस्तान की ओर मुंह मोड़ ले उन ट्रैक्टर्स का, ठीक है।
सत्ताईस तारीख का समय दिया, सत्ताईस तारीख के बाद फिर दिल्ली में आएंगे वो।
आन दो, आन दो। आपको सुनिए, आपको अगर खालिस्तान चाहिए ना बिल्कुल देंगे। मैं शुरुआत से कहता हूं, अरे मैं वही तो कह रहा हूँ, खालिस्तान चाहिए भरपूर देंगे, लठ पे लिख के देंगे, बता देना कहाँ कहाँ चाहिए, वहीं वहीं लिख लिख के देंगे ढंग से खालिस्तान।
खालिस्तान की मांग होती है, खालिस्तान के नारे लगाए जाते
पहली चीज ये। और अगर आपको खालिस्तान चाहिए तो खालिस्तान का मेन जो वो है सेवेंटी परसेंट पंजाब पाकिस्तान के पास। जाओ पाकिस्तान को बोलो कि भाई साहब मुझे खालिस्तान चाहिए, थूत बिगाड़ देगा, ठीक है। हाँ मैं वही बता रहा हूं मैं आपको, ठीक है। इन लोगों की हरकतें ऐसी है ना सर, ये लोग जो है ना अपने स्टैंड पे क्लियर नहीं है। किसान आंदोलन का मतलब इन्होंने, किसान आंदोलन का मतलब इन्होंने आतंकवाद से जोड़ रखा है, ठीक है। मैं किसान आंदोलन का स्वागत करता हूं। अगर किसान यहां पर खड़े होना चाहते हैं गाजियाबाद बॉर्डर पर, तो नीतीश ठाकुर भी उनके साथ खड़ा होकर के उनकी आवाज उठाएगा, बशर्ते वो लोग उपद्रवी नहीं होंगे, उनकी वजह से किसी कोई एम्बुलेंस नहीं रुकेगी और उस, उनका किसी का बच्चा किसी का पिता नहीं मारा जाएगा, उनकी वजह से स्कूल के बच्चों की स्कूल, स्कूल बच्चों की स्कूल बस नहीं रुकेगी और उनकी वजह से अन्य लोग परेशान नहीं होंगे। जो लोग गुड़गांव में नौकरी करते हैं वो लोग परेशान नहीं होंगे, जो लोग दिल्ली में नौकरी करते हैं वो लोग परेशान नहीं होंगे, जो लोग नोएडा में नौकरी करते हैं वो लोग परेशान नहीं होंगे।
हैं। कि हमारी वजह से कोई परेशान नहीं होगा, हम सर्विस रोड पे धरना करेंगे, पूरा बंद कर देंगे।
तो ऐसे किसानों का स्वागत है। आहा, सर्विस रोड पे दुनिया, मैं क्या बोलूं सर, मैं क्या बोलूं। ये लोग तो पिछली बार भी यही बोल के आए थे कि हम शांति प्रदर्शन करने आए हैं। लाल किले का शांति प्रदर्शन देखा था ना। आप सोचिए कि वो जो ये लोग खड़े होकर के बोल रहे हैं कि हमारा बाईस साल का एक लड़का मारा गया, ठीक है, मेरी संवेदना उस व्यक्ति के प्रति है, उ, उनके साथ जो भी हुआ वो गलत हुआ, हम, हम दुख जताते हैं, लेकिन क्या आप उन, आपको याद है लाल बहादुर शास्त्री का नारा, जय जवान जय किसान, और अगर किसान खड़े होकर के जवानों के ऊपर पत्थर चलाए तो वो कैसा किसान, बताइए। किसानों के घर से ही आप एक बात नोटिस करिएगा कि सेवेंटी परसेंट आर्मी मैन ना किसानों के घर से निकलते हैं, और अगर वही लोग अपने ही बेटों के ऊपर पत्थर चला रहे हैं तो इस देश के क्या होंगे सर जो अपनी औलादों के नहीं होंगे।
तो वो कौन लोग जो पत्थर चला रहे हैं?
वो तो आपको दिख रहा है ना सर। आप एक बात बताइए, ऐसा कौन सा किसान आंदोलन होता है जो बॉर्डर्स पे खड़े होकर के अपनी तैयारी के साथ आए, ट्रैक्टर को टैंक बना करके आए, दो दो लाख दस दस लाख रुपए के मॉडिफिकेशन करके आए कि कैसे मेरे को बैरिकेड्स को तोड़ना है। एक महीने पहले मॉक ड्रिल करते हैं ये लोग कि भाई साहब कैसे मुझे इनके साथ लड़ना है। एक ड्रोन की कीमत, आप भी मीडिया वाले, मैं भी मीडिया वाला हूं, मुझे पता है डेढ़ से दो लाख रुपए एक ड्रोन की कीमत होती है, ठीक है। अगर दो लाख रुपए का ड्रोन सरकार खरीद रही है और उन्हीं के सर्विलांस के लिए उनके ऊपर लगा रही है, तो आप क्या पतंगों से उन ड्रोन को क्रैश करेंगे? वो दो लाख रुपए की भरपाई कौन करेगा? जो बॉर्डर, जो वहां पे बैरिकेटिंग लगाई गई है, उन बैरिकेटिंग्स को आप इतने ऊंचे से नीचे गिरा देते हैं, जो रोड में वो साइड में बैरिकेटिंग्स लगाई है लोगों की सुरक्षा के लिए, आप उसे नीचे गिरा देते हैं, उसका हिसाब कौन देगा? कोई किसान आकर के मुझे पैसा देने वाला है? और सुनिए सर, इनके बारे में तो मेरे पास पूरी रिसर्च पड़ी हुई है, मैं आपको अगर गिनवाऊं तो। सुनिए, किसान आंदोलन की सबसे पहले तारीखों के ऊपर गौर करना बहुत जरूरी है। अब मैं यहाँ पे खड़े होकर के एक बात कहने वाला हूं कि किसान आंदोलन राम मंदिर के विरोध में चलाया गया है। अब आप कहेंगे कैसे? तो जगजीत जगजीत सिंह का बयान आया था कि राम मंदिर बनने से किसान आ, किसान आ, ये narendra modi का ग्राफ ऊपर गया है, हम उसे नीचा करने आए हैं। जगजीत सिंह किसान नेता है वो भी, और वो खड़ा होकर के इस प्रकार की बातें कर रहा है, तो सोचिए कि ये किस प्रकार का किसान आंदोलन होगा। और सुनिए, ये लोग एमएसपी की मांग कर रहे हैं। एमएसपी एमएसपी के बारे में सबसे पहले आपको क्लियर करता हूं। एमएसपी की फुल फॉर्म है मिनिमम सपोर्ट प्राइस। वो 1960 में उस समय पे आई थी जब पाकिस्तान के साथ हम वॉर फ्रंट पे लड़ रहे थे और अमेरिका ने हमें अनाज देने से मना कर दिया था, तब हमने अपने देश के किसानों को ऊपर लाने के लिए एमएसपी का एमएसपी लाई, ठीक है, ताकि हमारे किसान मोटिवेट हो और वो खेती करें। हैं। उस समय पे हमारी कंट्री कंट्री जो थी वो फूड डेफिसिट कंट्री थी, यानी कि हमारे पास अनाज की कमी हुआ करती थी। आज हमारी कंट्री फूड सरप्लस कंट्री है, यानी कि हमारे हमारे देश के पास अनाज अधिक हो रहा है, तो हम किस बात की एमएसपी दें? और मजे की बात आप सुनिए, अगर आप अपने देश में एमएसपी के हिसाब से किसानों से अगर एक क्विंटल गेहूं खरीदते हैं तो आपको बाईस सौ रुपए देने पड़ते हैं, और अगर आप रशिया से इंपोर्ट करवाते हैं तो सत्रह सौ रुपए में इंपोर्ट होता है। तो हम इंपोर्ट क्यों ना करवाएं?